सभी लोगों का स्वागत है ओनलाइन ओफ लाइन सभी लोगों का और एक भरोसा और बिस्वास लेकर के आप आए हैं हमारा पर्यास ये रहेगा कि हम आपके भरोसा और बिस्वास पर खड़ा उत्रे और आज तक का इतिहास तो यही रहा है कि हम हमेशा आपके भरोसा और बिस्वास पर खड़ा उत्रे हैं इसके अने को परमान है हमने और हमारी संस्थान ने मिलकर आपके साथ सेक्रों की संख्या में छात्रों को सफल बनाया है अब परियास ये है कि इस सेक्रों की संख्या को हजारों में तबदिल करना है तो ठीक है आप आए हैं अच्छी बात है आते तो हजारों लोग हैं जुरते तो हजारों लोग हैं लेकिन उसमें सफल बहुत कम लोग होते हैं क्योंकि टीचर या आपके सिक्षक या आपके मार्क दर्सक की बातों को मानना उतना आसान नहीं होता है तीन लोगों की बातों को मनना असान नहीं होता है एक मा, दुसरे पिता जी, तिसरा टीचर तो यही चीज है और आप सभी का जो ये भरोसा और विश्बास है वो सिर्फ और सिर्फ रिजल्ट के कारण है संस्थान लगतार जो रिजल्ट दे रहा है उस बज़ों से ये भीर आपको देखने को मिल रहा है ये हुजूम आपको देखने को मिल रहा है और मेरा अपना मनना है कि अगर आप किसी मार्ग पे चले हैं तो उस मार्ग पर ले करके हजारों इनसान को ले करके चल सकते हैं और बिहार दरोगा के परिच्छा में संस्थान का हमेशा से पर्चम लहड़ाया है, इसके पीछे एक मात्र कारण है, कि स्वेंग हम इस परिच्छा को चार बार क्वैलिफाई किये हैं, तो चार बार क्वैलिफाई करने का अनुभव है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या पढ़ना है, इन चीजों का अनुभव है, वही अनुभव हम आपके साथ साजा करते हैं, और प्रियास करते हैं कि हम जो भी चीज पढ़े हैं जो पढ़के सफल हुए हैं वही चीज हम आपको पढ़ा हैं और आप भी अपने जीवन में सफल हो सके और देखिए हल्ला हर कोई करता है इतना रिजल्ट हुआ उतना रिजल्ट हुआ लेकिन रिजल्ट दिखाता कोई नहीं है और संभवता हमको लगणा है पटना की धरती पर रिजल्ट पर काम करना इसी संस्थान ने शुरू किया है रिजल्ट दिखाना इसी संस्थान ने शुरू किया है बहुत सारी ऐसी चीज हमारे साथ जुड़ेंगे तो आपको स्वेंग पता चल जाएगा क्या है क्या नहीं है और आगे धीरे धीरे हमारी विशे में संस्थान के विशे में सब चीज आपको मालूम हो जाएगा क्या है क्या नहीं है बस लास्टली यही कहिंगे सिर्फ आजाने मातर से रिजल्ट नह कि जो आपका मार्गदर्शन किया जाएगा उसका अनुसरन आपको करना होगा और अगर आप अनुसरन नहीं करते हैं तो फिर कोई फैदा नहीं है कुछ भी नहीं होने जा रहा है तो इसलिए आप ये मत सोच लिजिएगा कि आ गए रिजल्ट हो गया ऐसी कोई बात नहीं है और हम आपको आज पहला दिन बोल रहे हैं और जब परिच्छा का दीन होगा उस दीन भी हम आपको बोलेंगे और जब आप रिजल्ट लेकर के आईएगा उस दीन भी हम आपको ये बात बोलेंगे आपकी सफलता कस्रे सबसे ज़्या कारण आप स्वेंग है और अगर आप हारते हैं तो उसका भी कारण आप स्वेंग है ना कोई टीचर ना कोई बूक ना कोई संस्थान आपका रिजल्ट दे सकता है जब तक आप ना चाहें तो सब चीज depend आपके उपर करता है कि आप सफल होईएगा या आप सफल होईएगा क्या होगा क्या नहीं होगा ये सब कुछ depend करता है आपके उपर और जैसे जीवन में पहला प्यार का अपना एक अलग महत्तु होता है उसी प्रकार से इस संपूर्ण तैयारी में इस पहले क्लास का बहुत ही अधीक महत्तु है और ये एक exam guidance क्लास है देखिए हमारा अपना मानना है कि अगर हम कोई काम करने जा रहे है या फिर अगर मान लिया जाए कि हमको साधी करना है तो सामने वाली के भी से में पता करना है अच्छे से क्या है क्या नहीं है या फिर अगर माल लिया जाए समुद्र में तेरना है तो समुद्र की गहडाई हमें मालूम होनी चाहिए तो उसी परकार से आप 2024 में जो भेकेंसी आना है और भेकेंसी आएगा चाहे सरकार किसी की भी हो बिहार में भेकेंसी रुकने वाला नहीं है क्योंकि बिहार के एक युवा नेता ने रोजगार को मुद्दा बनाया है तो देखे बीजेपी गवर्मेंट कभी भी रोजगार सरकारी नुक्री को लेकर बात नहीं करती है नहीं सरकारी नुक्री को रोजगार को लेकर के बात करती है लेकिन बिहार में देख लिजिए बीजेपी के डिप्टी सीएम है समराट चौधरी संभवता समराट चौधरी है उन्होंने पिछले दिनों एक स्टेटमेंट दिया हिंदुस्तान अख़वार में छपा था दौस लाग सरकारी नुक्री देंगे ये बीजेपी के बिहार के डिप्टी सीएम समराट चौधरी का स्टेटमेंट है तो आप इस बात को लेकर के आस्वस्त रहिए सरकार किसी की भी हो बिहार में भेकेंसी आना है 100% आना है तो 2024 में बिहार सब इंस्पेक्टर की भेकेंसी आनी है अब देखिए भेकेंसी कितनी आ पाती है एक हजार आती है,وبहजार आती है, हम यह फेकने वाली बात नहीं करेंगे,कि कि नहीं हमको तो एस्ड.्य.म दिखाया है हम को तो फल्ला दिखाया है,स प्रकार नहीं कर कह कहीं कोई बात नहीं है हम भी आफी मेंसे एक है HERE तो वेकेंसी आएगा इतना पता है वेकेंसी आएगा लेकिन कितना आएगा ये हमको नहीं पता है लेकिन आएगा जरूर और बहुत जल्दी आएगा कब आज आएगा कहना मुस्किल है लेकिन आएगा वेकेंसी जरूर तो आप बिहार सब इंस्पेक्टर परिछा की तयारी कर चाहते हैं और इसलिए आप यहां उपस्थित हुए हैं तो बिहार सब इंस्पेक्टर परिक्षा की समझ आपके भीतर होनी चाहिए क्या है क्या नहीं है इन चीजों को एक एक करके हम लोग देखेंगे देखिए यह है छोटी छोटी बाते यह लेकिन यही छोटी छोटी बातें आपके जीवन के सफलता और असफलता दोनों को डिसाइड कर देगा तो यह छोटी छोटी बातों को आज के सेसन में हम समझेंगे इस बैच में हम आपके लिए क्या करने जा रहे हैं सबसे पहले हम लोग समझेंगे परिक्षा क्या है परिक्षा पास करने के लिए क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए कितना अस्तरिय परिक्षा है एक यह बात हो गई सिलेबस को डिभाइन करने का प्रियास करेंगे सिलेबस क्या है संस्थान आपके लिए क्या करेगा आपको क्या करना चाहिए ताकि आपका रिजल्ट हो सके इन तमाम बातों की चर्चा आज के सेशन में हम आपके साथ एक एक कड़के करेंगे और देखिए हमारा अपना मानना है कि आप जिस भी परिच्छा की तयारी करते हैं उसके प्रिभिया सियर कोश्चन पे आपकी पकर बहुत मजबूत होनी चाहिए और आज जो हम लोग चीजों को समझेंगे एक डिफ्रेंस ले रहे हैं देखिए हाल फिलाल में 1275 पोस्ट की जो भेकेंसी आई हुई थी पिछले साल उसकी परिकिरिया जाड़ी है उस परिकिरिया के आधार पर ही 1275 की जो भेकेंसी आई है क्योंकि 2024 में जो भी पड़किरिया होगा 2023 के पड़किरिया के तहत ही होगा तो आज के सेशन में हम लोग समझने के लिए 1275 पोष्ट की जो बेकेंसी है उसका जो बिग्यापन है उसी को आधार बना करके चीजों को हम लोग समझेंगे और 1275 प्रिलिम्स के टाइम में 17-18 टॉपिक हम गैस किये थे और वही 17-18 टॉपिक लगबग कलास में करबाए भी थे और लगबग पहला सेटिंग की हम बात करे सत परतिसत कोस्चन लड़ गया था करेंट का, एस्पेसली करेंट के संदर में हम बात कर रहे हैं और जो 17-18 टॉपिक चूज किये थे वो 2446 प्रिलिम्स में पूछा गया प्रश्ट और 213 प्रिलिम्स में पूछे गये प्रश्टनों को हमने आधार बना करके वो 17-18 टॉपिक चूज किया था और उन्हीं टॉपिकों को बच्चों को करबाया और बहुत बहतर करके आए लोग तो इसी लिए 2023 में जो बेकेंसी आई है उनकी सभी बातों को ध्यान में रखते हुए ही आज चीजों को हम आपको डिलेवर करने का परियास करेंगे और आप इन बातों पर जो है गौर थोड़ा ज़्यादा फड़माएंगे तो सबसे पहले बेच तो आज से शुरू है ठीक है अच्छी बात है ताइम आपको पता ही है और सिंटर आपको पता ही है ये तो हमारा फोटो है हमको जानते ही होंगे आप नई जानते हैं तो जान जाईएगा सबसे पहले परिक्षा हमको पता है ये चीज बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो परिक्षा से अबगत होंगे क्या है क्या नहीं है लेकिन इसमें कुछ ऐसे भी लोग होंगे जो अबगत नहीं होंगे तो आप सभी लोग हमारे पास आए हैं तो हम सबको बताएंगे जहां तक परिच्छा का सवाल है बिहार सब इंस्पेक्टर परिच्छा का सवाल है यह जो परिच्छा है तिरी अस्तरिया परिच्छा है तिरी अस्तरिया परिच्छा है तीन प्रिलिम्स में 100 question होते हैं, per question 2 mark होते हैं, यानि 200 mark होते हैं, negative 1 by 10 होता है, और prelims में pass करना आवस्यक होता है, जब आप prelims में pass करते हैं, तभी आप mens दे पाते हैं, अगर आप prelims पाते हैं, तो फिर आप mens के लिए qualify नहीं हो पाते हैं, और जहां तक बिहार SI, prelims और mens के syllabus का सवा है, लगभग same है, थोड़ा बहुत question के pattern में अंतर होता है, syllabus लगभग same है, और यह जो batch है, prelims कम mens batch है, और यहां पर हम आपको बताते चले, आप जो prelims में payment करेंगे, अगर आपका prelims में result होता है, होगा ही, maximum लोगों का होगा, सब का नहीं हो सकता है, ये बात हम कह सकते हैं, लेकिन maximum लोगों का होगा, ये बात हम निश्चीत तोर पर कह सकते हैं, और prelims में आप pass करते हैं, mens का आप तयारी करते हैं, mens का तयारी संस्थान के द्वारा इसी फी में करबाया जाएगा, तो ये जो batch है, आप देखे होंगे, यहां पर अगर आप गौर करेंगे, तो यहां उनों के syllabus में कोई अंतर नहीं है, syllabus सेम है, थोड़ा बहुत difference है, उस difference को हम आपको समझा देंगे, लेकिन maximum चीज, 90% चीज एकदम सेम है, 90% pattern पर इच्छा का, prelims का, mens का, सब चीज सेम है, तो इसलिए prelims का mens बेच है, और इसमें prelims के साथ-साथ mens की भी तयारी आपका अभी स में नहीं जारी रहेगा, और prelims में जो आप payment करेंगे, उसी आधार पर आपको mens भी पढ़ाया जाएगा, mens के लिए आपको कोई भी नहीं लिया जाएगा, इस बात को भी आप ध्यान में रखे, तो ये चीज है, prelims का mens बेच है, अब इसके बाद आप आगे आईएगा, करके आपको physical होता है, तो पहला दर्बा जाएए है, दूसरा दर्बा जाएए है, तीसरा दर्बा जाएए है, अर्था 3 अस्तरिया पडिच्छा होता है, prelims में जितना वेकेंसी आता है, उसका 20 गुन्ना रिजल्ट दिया जाता है, मन लिया जाए कि 1000 वेकेंसी आया, तो 1000 का 20 गुन्ना रिजल्ट दिया जाएगा, यानि 20,000, जितना भी लोग फॉर्म भड़ेंगे, उसमें से 20,000 का रिजल्ट दिया जाएगा, 20,000 लोग मेंस दिंगे, और मेंस का जहां तक सबाल है, मेंस में दो पेपर होता है, पर्थम पेपर हिंदी का होता है, और दूसरा पेप पर GS का होता है, समान हिंदी में 100 question होते हैं, 200 mark होते हैं, यहां पर भी negative 1 by 10 होता है, यह qualifying nature का होता है, 30% इसमें लाना होता है, लेकिन इस बार जो हिंदी का paper आया है, काफी tough paper आया है, बहुत सारे लोग इस बार हिंदी में file करने जा रहे हैं, इसमें भी कोई सक नहीं है, बहु दो घंटे का यह भी होता है, फिर second paper, समान अध्यान, यह जो paper होता है, यह आपका main paper होता है, और इसमें जो mark आता है, इसी mark के आधार पर आपका बनता है, merit, merit बनता है, तो अगर आप mens भी qualify करते हैं, तो mens में 20,000, अगर लड़का mens दिया है, तो mens में भेकेंसी का 6 गुना, फिजिकल के लिए जाएंगे, अब फिजिकल में कौन pass करते हैं, कौन fail करते हैं, वो तो फिजिकल के उपर depend करेगा, अगर फिजिकल भी pass कर जाते हैं, तो उसके बाद आपका merit आटा है, और merit में नाम आ गया, तो नुकडी हो गया, नहीं तो नुकडी नहीं हुआ, तो यह के लिए हाइट है, एक सो पच्पन सेंटीमीटर, एक भी सेंटीमीटर या point में भी कम है, तो कोई उपए नहीं है, पहली बाद, वोज के लिए हाइट है, वोज के लिए अलग-अलग के टेगरी में अलग-अलग है, जेनरल के टेगरी और OBC, 1.65, इसके बाद, जेनरल के ट एक साथी, समझी गए, तो ये है, और इसके बाद, गल्स के लिए रणिंग है, छो मिनट में, एक किलो मीटर, बोज के लिए रणिंग है, सारे छो मिनट में, और फिर बोज के लिए, हाय जम्प है, 4 फीट, लॉंग जम्प है, 12 फीट, फिर गोला फेक है, और गल्स के लिए हाय जम्प है, तीन फीट, लॉंग जम्प है, 9 फीट, और फिर गोला फेक है, फिजिकल में ये सारा चीज होता है, और इसके बाद, गल्स के लिए यहाँ प जबकि छटते नहीं है लेकिन फिर भी कुछ ओबरे स्मार्ट टाइप की लड़कियां जो है अपना जमाने के चकर में जो है इस में भी छटी है पिछली बार की आप बता रहे हैं एक दो लड़की छटी है बाद में आई थी बाद में आने से क्या होगा ठीक है जो होता है उन दे दिया अब देखिएगा आपको जो नोटिफिकेशन में जो नोटिफिकेशन आता है बीपी एसेसी बोर्ड आपका परिच्छा कंड़क्ट करवाता है उसके दोरा जो नोटिफिकेशन जारी किया जाता है उसमें सिलेबस को लेकर के जो बाते कही गई है वही चीज हम आ पचास परतीसत आपका तयारी हो गया, बात वांकी पचास परतीसत में आपको जो करते रहे, लेकिन सिलेबस की समझ और कोस्टन बेंक पर पकर बढ़ाबर पचास परतीसत आपकी तयारी संपन, प्रिलिम्स में, नोटिफिकेशन में जो लिखा रहता है, समान ज्यान एबं समसमाईक मुद्दों से संबंधित प्रस्टन पूछे जाएंगे, जेनरल नॉलेज का बड़ी व्यापक अर्थ होता है, जो बिहार सब इंस्पेक्टर की परिच्चा है, या परिच्चा ग्रेजूएट अस्तरीय है, तो ग्रेजूएट लेवल तक का समान ज्यान में कुछ भी पूछ सकता है, हुँ, हिंदी पूच सकता है, इंगलीज पूच सकता है, संस्क्रिट पूच सकता है, होम साइन्स पूच सकता है, सोस्लोजी पूच सकता है, कुछ भी पूच सकता है, लेकिन ऐसा होता नहीं, अगर माल लिया जए होम साइन्स, साइकलोजी, सोस्लोजी से प्रश्णाते हैं, एक दो कड़के प्रशनाते हैं तो ये सब साइकलोजी, सोस्लोजी, होम साइन्स, हिंदी, इंगलिस, डिजल्ट के लिए मेटर नहीं करता है जो पेटर्न रहा है, हिस्ट्री, पॉलिटी, जोग्रफी, फिजिक्स, केमेश्टी, बायलोजी, इकोनॉमिक्स, करेंट, बिहार, मिस्लेनियस, मेट, डिजनी यही सब चीज, जितना का नाम लिए, ये सब चीज मेटर करता है अगर sociology से प्रस्तफना गिया, psychology से प्रस्तफना गिया, home science से प्रस्तना गिया ना कोई बच्चा परकिए जाता है, ना master पढ़ाता है तो हो सब प्रस्टन result को decide नहीं करता है और कुछ लोग तो उसी चक्र में रह जाते हैं, तो उस चक्र में नहीं परना है समझ गए तो समान निज्ञान यहां पर और डिफाइन करेंगे हम तो प्रिलिम्स में यह है और मेंस में पर्थम पेपर जो हिंदी होता है गध्यान समानार्थक, बिलोम, बाक्य तुरूटी, वाक्य सुधार, पढ़ियावाची, हिंदी, साहिते की रचना, एबमलेकक, संधी समा सकारक, यह सबाते हैं, हिंदी क्वाइलिफाइंग करना आबस्यक होता है, 30% मार्क लाना आबस्यक होता है, नहीं तो फिर आपका मेंस का कौपी ही चेक नहीं होता है, तो यहां पर क्वाइलिफाइंग करना आबस्यक होता है, फिर दूतिया पेपर, समान अध्यान का हो भरतिय इतिहास, इंडियन हिस्ट्री, भरतिय भूगोल, गनी तेवम, मानसिक योगेटा, ये आपका एक सिलेबस है, बोड अपने नोटिफिकेशन में जितना देता है, उतना ये सिलेबस है, आगे जब आप पढ़ेंगे तो आपको सिलेबस के बिसे में और भी बताया जाए ये सिलेबस है, फिर देखिए, इस बात को आपको समझना है, ये आपके लिए आबस्यक है, और बड़ी आबस्यक है, मतलब इसके जड़िये हम आपको यह बतलाने का परियास कर रहे हैं, कि आपको तयारी करने के लिए समय कितना मिल सकता है, और नोटिफिकेशन में, अगर आप पिछले साल का नोटिफिकेशन पढ़िएगा, आप लोग को तो उतना टाइम है नहीं, लेकिन हमारे पास तो टाइम है, हम तो पढ़ते हैं नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन में असपस्ट तोर पर इस बात का जिक्र है, कि सारी परकिरिया 6 मा के भीतर पूरी कर ली जाएगी, जिस रोज नोटिफिकेशन आया है, नोटिफिकेशन आने के 6 मा के भीतर सारी परकिरिया पूरी कर ली जाएगी, नोटिफिकेशन में इस बात का जिक्र है, थोड़ा सा यहां पर हम आपको ये बात बतलाना चाहते हैं, कि आपको कितना दिन के लिए कंसस रहना देखिए, 1275 पोस्ट की जो भेकेंसी आई है, उसी संदर में चीजों को समझाते हैं, यहां पर सब चीज इसलिए हम लिख दिये हैं, ताकि टाइम कम लगें, विग्यापन संख्यां 2-2023, 39-2023 को 1275 पोस्ट के भेकेंसी के लिए नोटिफिकेशन आया, नोटिफिकेशन आया है, 39-2023, 1275 पोस्ट की जो परकिरिया आभी चल रही है, उसका नोटिफिकेशन आया है, 39-2023, मतलब 30 सितंबर 2023 को नोटिफिकेशन आया, फॉर्म अपलाई आप कर सकते थे, 5-10-2023 से 5-11-2023, एक माह तक फॉर्म आप भर सकते थे, इसके बाद आपका प्रिलिम्स का परिच्छा 17-12-2023 को हुआ, मेंस का परिच्छा 25-2024 को हुआ, और टेंटेंटिफिकल डेट है, मार्च लास्ट वीक या अप्रेल, में हो जाए तो देखिए, फॉर्म अपलाई से ले करके, बिज्यापन संख्छा से ले करके, प्रिलिम्स तक, बिज्यापन संख्छा से ले करके, प्रिलिम्स तक, 30 सितंबर को आया है, सितंबर तो खतमी है, पूरा अक्टूबर, पूरा नमंबर, और दिसंबर आधा, लगभग आपको तो धाय महिना का समय मिलता है प्रिलिम्स की तयारी के लिए गौर करने वाली बात है ये notification आने के तीथी से धाय महिना का समय आपको प्रिलिम्स की तयारी के लिए मिलता है या maximum आपको मिलेगा न तीन माह उससे ज़्यादा नहीं मिलेगा maximum आपको मिलेगा तो 3 माह तो जिस तीथी को आपका notification आ गया उस तीथी के 3 माह के भीतर आपका परिच्छा हो जाएगा आप मान करके इस बात को चलिएगा तो अभी तो notification आया नहीं है तो पहले से हम लोगों को तयारी करनी चाहिए ताकि बहतर तयारी हो सके notification आने के बाद जो तयारी करेगा उसका कुछ नहीं होने जा रहा है जो अभी से तयारी करेगा उसी का कुछ होगा इसके बाद देखिएगा prelims होने के लगभग दो माह एक सप्ता के भीतर maximum दो माह एक सप्ता के भीतर prelims हुआ 17 दिसंबर को और मेंस लिया 25 फरबड़ी को तो 17 दिसंबर से 17 जनबड़ी 17 जनबड़ी से 17 फरबड़ी दो माह और एक सप्ता तो लगभग prelims के बाद मेंस आप मान के चलिए दू माह या maximum धाय माह के भीतर आपका मेंस हो जाएगा तो कुल मिला करके notification निकलने के बाद prelims के तयारी के लिए आपके पास धाय माह का समय है और मेंस की तयारी के लिए आपके पास दो माह का समय है तो इस pattern को कुछ आप समझ पा रहे हैं मतलब notification आने के बाद बहुत ज्यादा समय आपको नहीं मिलेगा इसी लिए तयारी अभी से आप जारी कर दीजिए कुल मिला करके यही बतलाना चाह रहे थे कि जो अगले vacancy के लिए तयारी करना चाहते हैं बिना इंतजार किये हुए तयारी करना आप सुरू कर दीजिए इसके जड़िये बस हम आपको यही बतलाना चाहते थे और कुछ भी बतलाने का कोई मकसद नहीं था इसके बाब देखिए 1275 के लिए जो prelims का परिक्षा हुआ है और जो men's का परिक्षा हुआ है उसी को ध्यान में रखते हुए 2024 में आने वाले भेकेंसी को लेकर हम आपको तयारी करवाएंगे 1275 परिक्षा हुआ दोनों सिटिंग पहला सिटिंग दोनों देखिए कहां कहां से प्रश्ण पूछे गए थे मतलब अभी तो सबसे पहले आप प्रिलिम्स का ही तयारी करेंगे तो प्रिलिम्स के तयारी के दोरान आपको किन-किन चीजों का ध्यान दखना चाहिए किन-किन सब्जेक्ट पर काम करना चाहिए 1275 में पूछे गए प्रश्ण के आधार पर इसका अनुमान हम लोग लगा सकते हैं प्रिलिम्स में छोगो मेत पूछा गया है देखे समाने तोर पर विर्द्यार्थी के दिमाग में क्या होता है सोचिए सुनिए प्रिलिम्स जियेस पर निकाल लेंगे मेंस में मेंत रिजनिंग पूछेगा तो समाने तोर पर मेंस की तैयारी के दौर अन लड़का जो है मेंत रिजनिंग परता है लेकिन इस बार क्या हुआ है देखिए 1275 की कहानी हम आपको बताते प्रिलिम्स में छो गो मेत पूछा, अमेंस में पांच गो मेत पूछा और मेंस में बीस गो रिजनिंग पूछा, बीस गो रिजनिंग पूछा तो देखिए थोड़ा सा आप समझिएगा, इसमें प्रिलिम्स में रिजनिंग नहीं पूछा था prelims में reasoning नहीं पूछा तो देखिए गौर कीजिएगा थोड़ा सा चीजों पर 1275 वेकंसी के ही चीजों पर गौर कीजिएगा मेंस में 20 गो रिजनिग मेंस में 5 गो मेत 25, 50 मेंस की बात हम कर रहे हैं मेंस का भी यहां पर हम लिक करके लाएं आप चिंताने कीजिएगा 1275 पचीस फरबड़ी 2024 मेंस ये मेंस का है मेंस में देख लिजिएगा मेंत कहां ये गनीत पांच मांसिक योगता यानि रिजनिंग 20 ये मेंस का कहानी है और प्रिलिम्स में जो है आपको छोगो मेंत पुछा है तो क्या आपको क्या लगता है कि बिना मेंत रिजनिंग का आप सब इंस्पेक्टर बन जाईएगा अगर आपके दिमाग में ये बात चल रहा है न तो आप भरम में जी रहे हैं समझेगा भरम में जी रहे हैं आप नहीं होने जा रहा है अभी लिख करके ले लिजे, पोकेट में रख लिजे आप पर्स में, अगर मेत रिजनिंग को आप इग्नॉर किये, हो सकता है आपका प्रिलिम्स निकल जाए, हो सकता है आपका मेंस भी निकल जाए, मेरिट ने बनेगा, मेरिट नहीं बनेगा, इस बात को दिमाग में बैठा इस बैच की अगर हम बात करें तो इस बैच में GS को गहनता से तो हम पढ़ाएंगे ही पढ़ाएंगे, math और reasoning को भी हम गहनता से करवाएंगे, और जो गलती 1275 वाले छात्र और छात्राओं ने किया है वो गलती आप नहीं करें, बोले थे हम उन लोगों को कि आप ignore नहीं कीजि तो प्रिलिम्स के समय से ही, math और reasoning को भी पढ़ते हुए जाना है, ताकि बाद में परेसानियों का सामना नहीं करना पड़े, तो math और reasoning GS तो ठीक है, बिना GS का तो SI बनने का आप सपना भी नहीं देख सकते हैं, लेकिन math और reasoning को भी आप ignore करके नहीं चल सकते हैं, कुल मिला कर कि हम ये बतलाना चाह रहे हैं थे, math 6, Hindi 2, Bihar 3, English 2, History 14, World History जिसमें 3 और Indian History 11, Politics 13, World Geography 1, Indian Geography 11, Economics 10, Physics 7, Chemistry 6, Biology 7, Current Fair 14, Esthetics 4, बराबर 100, तो देखिए यहां पर 2-3 बात हम आपको गौर करवाएंगे, यहां पर 2-3 बात गौर करवाएंगे, एक बात हम आपको यह गौर करवा रहे हैं, जोगरफी परहाने बग, 1275 वाले को जब पढ़ा रहे थे, उस समय में भी, 246 वाले को परहा रहे थे, उस समय में प्रश्ण कितना आता पिछले साल के भी question को प्रश्ण को प्रश्ण करके देख लीजिएगा बिहार SI परिक्षा में Indian जोग्रफी बहतर कर लीजिए Indian जोग्रफी में प्रश्ण नहीं छूटना चाहिए वर्ल्ड से आता भी है नहीं भी आता है मेंस में वर्ल्ड से एक को प्रश्ण नहीं आया है मेंस में वर्ल्ड जोग्रफी से एक भी प्रश्ण नहीं आया है अब प्रश्ण प्लट करके देख लीजिएगा मार्केट में तो मेरा प्रश्ण गूम रहा है समझ गया है तो वर्ल्ड जोग्रफी एक बात हम आपको यहां पर यह गौर करवाएंगे वर्ल्ड जोग्रफी के पीछे आपको नहीं भागना है वर्ल्ड जोग्रफी के पीछे नहीं भागना है भागना है तो इंडियन जोग्रफी के पीछे भागना है इस data के जड़िये एक संदेश हम आपको यहाद देना चाह रहे हैं और इस data के जड़िये दूसरा संदेश हम आपको यहाँ पर क्या देना चाह रहे हैं समझिएगा देखिए संस्थान अपने तरफ से सब चीज आपको गाइड करेगा कोन बुक लेना है कोन नहीं लेना है क्या करना क्या नहीं करना लेकिन एक चीज यहाँ पर हम आपको बतलाना चाहेंगे जो नई बेकेंसी आने वाली है उसको लेकर के हम प्रेक्टिस सेट निकालेंगे आप practice set लेकर के जरूर बनाईएगा अब कहिएगा क्यों यहाँ पर एक कारण है हमारे द्वारा तयार practice set एकदम due to pattern रहता है परिच्छा के pattern रहता है आप पूछ लिजिएगा या फिर आप भी दियो होंगे 1275 बहुत सारे लोग ऐसे होंगे 1275 आप देखे होंगे दो हिंदी दो इंगलिस पूछा है और 1275 एकजाम से पहले आप देखे होंगे हम practice set निकाले थे और हम अपने हर practice set में दो हिंदी और दो इंगलिस का question दिये थे हमको पता था दो हिंदी दो इंगलिस आएगा और आया कुछ किताब से भी हिंदी इंगलिस लड़े थे तो practice set इसलिए जरूरी है किसी और का practice set कीजिए नहीं कीजिए हमारा practice set तो आपको करना ही होगा पेटर्न अगर आप समझना चाहते हैं तो फिर मेंस अभी हुआ है 17 दिसंबर को मेंस का भी हम practice set लाइट है बिहार आया है तो इसलिए यहाँ पर दूसरा संदेश हम आपको यह देना चाहते हैं भैकेंसी आने के बाद जो हम practice set निकल लाइँगे प्रिलिम्स में या मेंस में डियू टू पेटर्न होगा आप उसको ले करके जरूर कीजिएगा यह दो बात हम आपको बतलाना चाहरे हैं और तीसरा संदेश हम आपको यह देना चाहरे हैं कि इतना चीजों को आपको परना होगा यहाँ पर हिंदी और इंगलिस की हम बात करें तो हिंदी और इंगलिस आपके प्रिलिम्स के रिजल्ट को डिसाइड नहीं करेगा, तब ये नहीं दूगो हिंदी, दूगो इंगलिस पूछा है, तो हिंदी ये इंगलिस परने में लग गए, नहीं, जहां पर ज्यादा है, तेखिए, हिस्टरी ज्यादा पूछ रहा है, पॉलिटी ज्यादा पूछ रहा ह देख लीजिन हे, Historie 14 गो है, Quality 13 गो है, जोग्रफी 12 गो है टोटल, Economics 10 गो है, देख लीजिन हे, Economics 10 गो है, बहुत सारा मस्तरवाट तो बोलता है, 3 गो, 4 गो, Economics आया, अच्छा, 3 गो, 4 गो आया है, मतलब योहों ने पता है, कौन Economics का question है, कोन economics का question नहीं है prelims की बात है ये 10 गो economics आया है, men's में 2 गो आया है और pattern यही रहा है हम आपको एक बात एक और यहां पर संदेश देना चाह रहे हैं economics पे पकर prelims में बना लीजिए prelims में economics के प्रस्ट 1275 में भी जायदा रहे हैं 123 में भी जायदा रहे हैं 2446 में भी जायदा रहे हैं लेकिन men's में economics नहीं ही पूछता है या पूछता है तो maximum 2 या 3 पूछेगा या नहीं पूछेगा तो prelims में economics decide करेगा आपके result को तो जो अगली यहां पर गौर करने वाली बात है prelims की तयारी के दोरान economics पर जादा जोड़ देना है men's की तयारी के दोरान economics पर जादा जोड़ नहीं देना है क्योंकि men's में मात्र दूगो economics पूछा है अगला PDF आप देखेंगे अगला PDF आपको men's का ही है जो 25 फरवरी को हुआ है देख लिजिए आप यहाँ पर अर्थवेबस था दो prelims दस men's दूगो तो कहाँ पर अर्थवेबस था economics कहां result decide करेगा आप थोड़ा स्वेंग सोच करके देखिए तो economics prelims के result को decide करता है men's के result को economics decide नहीं करता है इसके बाद जो आपको men's के परिक्षा हुए है इसमें इतिहास से देख लिजिए छो चो बारदू चोदर इसमें भी चोदर प्रस्ण आये है छोगो प्राचिन से आया है दूगो मध्यकालिन से आया है और छोगो आदोनिक से आया है और विस इतिहास से एगो आया है चोदर एक पंदर प्रस्ण हुए और एक संदेश यहाँ पर हम आपको यह देना चाहते है कि आप देखे होंगे कि अभी सिलेबस सम्मे परिवर्तन हो रहा है और जहां तक हमें याद है प्रिलिम्स में भी मद्यकालीन भारतिय इतिहास एक से दो प्रस्ण पूछता है और मेंस में भी एक से दो मतलब इतिहास की भी अगर हम बात करें तो इतिहास में तीनों सेग्मेंट पर जोर नहीं देना है लेकिन दो सेग्मेंट पर भारतिय इतिहास में decide करता है, prelims में world history से 3 प्रस्ण आये थे पहला sitting में भी 3 प्रस्ण आये थे और दूसरा sitting में भी 3 प्रस्ण आये थे तो prelims में world history decide करता है चीजों को और world history से प्रस्ण पूछे भी जाने चाहिए और इसलिए प्रस्ण पूछे जाने चाहिए क्योंकि 9th और 10th में वर्ल्ड हिस्ट्री है NCRT जा करके देखिएगा और यहां पर हम आपको बता दे कि NCRT का short note हम आपको शुरू में ही available करबा देंगे और हमारा परियास ये रहेगा कि जब हम इतिहास पढ़ाएं तो आधुनिक के साथ साथ वर्ल्ड हिस्ट्री को भी जो है ले करके चले वर्ल्ड हिस्ट्री हम आपको परहा दे NCRT के थूरू वर्ल्ड हिस्ट्री हम आपको परहा दे समझ गए तो यह मैंस का है भारत का भूगल देख लिए सिर्फ भारत का भूगल 13 भारतिय राज बेवस्था, 13 अर्थ बेवस्था 2, समसमाई की छोग, देखे समाने तोर पर पहले क्या होता था, कि करेंट सिर्फ और सिर्फ प्रिलिम्स में पूछता था, इस बार मेंस में भी प्रिलिम्स पूछा है, तो आप स्वेंग बताईए, पहले ये था, कि प्रिलि मैं Christina का अलग तयारी किजिए गा मेंस का अलग तयारी किजिए गा नहीं अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप गलत सोच रहे हैं आपको प्रिलिम्स और मैंस दोनों की तयारी जो है साथ-साथ करना होगा अगर यहां पर विहार है 3 भोत्की है 5, रसाइन सास्त्र है 5, जीब बिज्ञान है 5, गनीत 5, मांसिक योगता 20, विबीच्छो समाध सास्त्र 2, ये आपको मेंस में पूछे गए प्रशन है, तो कुल मिला करके आप प्रिलिम्स देखिए या मेंस देखिए, दोनों में हिस्ट्री पॉलिटी जोगरफी, ये तीनों सब्जेक्ट का वेटेज काफी जयदा है, आप प्रिलिम्स में गिल लिजिए, हिस्ट्री पॉलिटी जोगरफी, प्रिलिम्स में 14, 14, 14, 14, 13 कितना हुआ? 27, 27, 12, आ ऐसलि पाड़ा उनचालीश उनचालीश हुआreg fandar 15-92 हुआखंच इन छा आटालीश हुआ कि प्रिलिम्च में हिस्थ्री प्वलीटि जॉयोंस्या करफ और यесुथयां कि हिस्थ्री इधोर्प फट्त इधोरी तवलिश देख ली मतलब एक ratio ले करके चल सकते हैं कि history policy geography के अगर हम लोग बात करें तो history policy geography आता है कितना 40 के आसपास चालिस के आसपास question history policy geography आता है और हम आपको बता दे कि अगर आप हमसे history policy geography पढ़ते हैं 40 question मान के चलिए 35 question आप बना करके आईएगा हमारा विद्यार्थी 35 बना करके आया है और आएगा भी तो आप लोग भी कमसरिकम 35 question निश्ची तोर पर history policy geography में बना करके आईएगा इसमें कोई ये नहीं होगा ताली बजाने की कोई जौरत नहीं है तो बस यही है जो पढ़ाएंगे जो करबाएंगे उसको किजिएगा उसको digest करना है उसको पचाना है अब इसमें क्या तरीका आपनाना है क्या करना है क्या नहीं करना है तो देखे कुल मिला करके जो है इन सभी चीजों के जड़िए हम आपको यह बतलाने का परियास कर रहे थे कि prelims में क्या पूछा और mens में क्या पूछा कितना question prelims में पूछा है और कितना question पूछा है mens में ये बात जो है हम आपको बतला दिये हैं तो इसको आधार बनाते हुए जो है आप अपना तयारी कीजिएगा इन चीजों को आधार बनाते हुए अपना तयारी चलिए अब आगे आईएगा संस्थान आपको किस तरह मदद करेगा ठीक है कि यहाँ पर दो टीचर का नाम लिखा हुआ है कि लेकिन कुल तीन टीचर आपको पढ़ाएंगे और जोरत अगर परा तो चौथा आएगा पांचमा आएगा ऐसे जोरत पढ़ता नहीं है समझ गए तो यहाँ पे रोसन आनंद है इसको तो जानते ही होंगे जानते हैं इसको तो यह जो है आपको पढ़ाएंगे हिस्टरी पॉलिटी जोगड़फी करेंट एस्टेटिक्स इतना चीज हम आपको पढ़ाएंगे लगभग आप मान करके चलिए आपके प्रिलिम्स परिक्षा में भी पचास कोश्चन के मालिक हम है और मेंस में भी पचास कोश्चन के मालिक हम है जहां तक बिट्टू जासर का सवाल है यह आपको पढ़ाएंगे फिजिक्स, केमेस्ट्री, बाइलोजी, इकोनोमिक्स तो यह चार सब्जेक्ट बिट्टू सर पढ़ाएंगे और इधर हम पढ़ाएंगे इसके बाद बचा मेंथ और रिजनिंग, मेंथ और रिजनिंग की अगर हम बात करें तो परभू सर जो है आपको मेंथ और रिजनिंग पढ़ाएंगे अगर उन्हें पढ़ाएंगे तो किसी और को लाएंगे, ऐसे पढ़ाएंगे वही, समझ गया, अच्छा पढ़ाते हैं पचास कोश्चन में इधर हम है, पचास कोश्चन में बिट्टु जासर और परभू राजसर दोनों है, समझ गया, तो हमारा वेटेज जो है यहाँ पे जादा है, और हमारे पढ़ाने का क्या तरीका होगा यहाँ पे तोरा जान लीजिए, ऐसे मेक्सिमम लोग ऐसे होंगे जो यूट्यूब से जुड़े ही होंगे, हमारा कुछ न कुछ लेक्चर तो आते ही रहता है कभी-कभी, समझ गया, तो वहाँ पर आप देखे ही होंगे हमारे पढ़ाने का तरीका क्या है, लेकिन फिर भी कुछ नए लोग होंगे वो जान लीजिए, टार्गेट बेच में हम आपको देते हैं PDF, PDF नोट देते हैं, और उस PDF नोट को हम करते हैं discuss, बोड पे, और फिर उसको करवाते हैं याद, क्लास में ही बोल-बोल करके, आपको भी बोलना होता है, एक तो ये चीज है, दूसरी बात, जो एकदम new है, जो रोशनानन को जानते ही नहीं है, वो एक अपता क्लास कर लिजे, पता चल जाएगा कई से पराते हैं, और जो जानते हैं उनके लिए तो कुछ है ही नहीं, ठीक है, तो ये चीज है, और जो है आपको, नोट का जहां तक सवाल है, PDF note, आप लोग अपने मनसे नहीं ले लिजिएगा, पहला क्लास में हम आपको ये बात बता दे रहे हैं, पीडियेप नोट आप अपने मन से नहीं ले लिजिएगा, पीडियेप नोट हम डिसाइड करते हैं, कुन बेच में क्या देना है नहीं देना है, हम जो क्लासरूम में बोलेंगे on stage, वो वाला पीडियेप नोट आपको लेना है, और उसी से हम आपको क्लास करवाएंगे, समझ गए, तो ये चीज है, और बिटु जासर का सवाल है, तो वो भी आपको अपने पीडियेप नोट के जड़िये ही जो है करवाएंगे, और बिटु सर के नोट से प्रश्ण समाने तोर पर किसी भी जेनरल कंपिडिशन में साइन्स में बाहर नहीं जाता है, 100% तो नहीं, लेकिन 90% दावा हम निश्चित तोर पर कर सकते हैं, अगर 10 प्रश्ण आएगा physics, chemistry, biology, तीनों मिला करके, तो 8-9 प्रश्ण बिटु जासर के नोट से होगा, साइन्स में तो हम आपको बताएंगे कि आपको कुछ भी करने की जौरत है ही नहीं, बिटु जासर के नोट के अलाबा, आपको कुछ भी करने की जौरत नहीं है, और उनके नोट का जहां तक सवाल है उनके नोट को अगर आप कर लेते हैं तो आपको NCIT सब भी पढ़ने की कोई ज़ुरत नहीं है उनका नोट पूर्णता है NCIT-based note है एकदम सत परतिसत NCIT-based note है आप NCIT पलट के देखिएगा उनके नोट को देखिएगा एकदम सब चीज आप आपको बहतर कर लेना है बहतर ढंग से कर लेना है उस पर पकर अपनी मजबूत कर लेना है साइन्स में आपको प्रश्ट नहीं छूटेगा समझ गए तो यह हो गया अब इसके बाद book list यहाँ पर कुछ चीज हम आपको समझाएंगे क्या करना है और क्या नहीं करना है किन च लगतरई हो सके अब बहतर कर सके और आपको सफलता मिल सके क्या करना है और क्या नहीं करना है इन बातों की चर्चा हम आपके साथ कड़ रहे हैं तो आप समझेगा कि सबसे पहले आ जाते हैं book list पर लेकिन book list से पहले एक बात हम आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने संसाधन को सिमित कीजिए मतलब सिमित बुक रखिए मतलब कुछ बुक को एकदम सेलेक्ट कर लीजिए और एक बार में डिसिजन ले लीजिए कि हमको यही बुक करना है और देखिए हम आपको एक बात बताते हैं इतिहास का कोई भी बुक हो जो बात एक बुक में है वही बात दूसरे बुक में भी होगा वही तीसरे बुक में भी होगा वही चोते बुक में भी होगा उसको बोलने का तरीका कुछ और होगा या हो सकता है उसमें एक फैक्ट जैदा होगा एक fact कम होगा विद्यार्थी क्या करता है कुछ इतिहास e-book से पढ़ेगा कुछ o-book से पढ़ेगा इसमें होता है क्या कि उसका एक भी book complete नहीं हो पाता है और अगर एक भी book आपका complete नहीं हो पाया और जब आप book ही complete नहीं कर पाए syllabus ही complete नहीं कर पाए आप पहले से incomplete है तो रिजल का आप आसा किस मुझ से रखते हैं तो इसलिए book list बताने से पहले book list बताने से पहले जो बात हम आपको बोल रहे हैं संसाधन को सिमित कीजिए और हमारे पास आए हैं एक भरोसा और बिस्बास के साथ आए हैं हम जो आपको book list दे रहे हैं उसको आप follow किजिए और उसी book list के आधार पर सेक्डों छात्रों को जीवन में सफल बना दिये हैं और अगर आप हमारी बात मानेंगे तो आप भी सफल होंगे लेकिन हम आपको यहाँ पर बताते चले पचास परसेंट बच्चा जरूर मेरा बात मानेगा लेकिन पचास परसेंट बच्चा एकदम हमारा बात नहीं मानेगा जैसे हम बोले हैं आम वो किसी तीसरे को देखा इमली पढ़ते हुए वो पढ़ेगा इमली किसी चौथा टीचर का वीडियो देख लिया वो बोला कठल पढ़िये तो वो कठल पढ़ना शुरू कर देगा किसी पांचमा यूट्यूबर का देख लिया लीची तो लीची करना शुरू कर दिया तो ये चीज हो जाता है तो अगर आप इस चक्कर में रहेंगे तो ना आम मिलेगा ना इमली ना कठल ना लीची सब चीज हो जाएगा खिचडी तो इसलिए आम का मतलब आमे होता है इमली का मतलब इमली होता है एक बार डिसीजन ले लिजिए जीवन में कि हमको ये करना है मतलब करना है अब ये नहीं कि डिसीजन ले लिए आगे हो रहे हैं पीछे हो रहे हैं आगे हो रहे हैं पीछे हो रहें नहीं एक बार अरे में बात क्या है जनते हैं अप लोग decision क्यों नहीं ले पाते हैं अपने उपर समय ही नहीं देते हैं सबसे बड़ा चीज यह है कि अपने उपर अपने बारे में अपने केडियर के बारे में समय ही नहीं देते हैं, वो एल चलाते हैं, डिल देखना है, बत्याना है, यूट्यूब देखना है, देश दुनिया का बात है, घर पे बत्याना है, इधर उधर करना है, दोस्त से बत्याना है, पाटी साटी करना है, तो अपने उपर समय कहां है, लेकिन ह हम आपको बता दे, आप हमसे पढ़े या ना पढ़े, यह कोई माइने नहीं रखता है, परन्तु आप अपने बारे में सोचिए, आप अपने केरियर के बारे में सोचिए, और संसाधन को सिमित कीजिए, जिस विद्यार्थी के रूम में बहुत अधी किताब है, मान करके चलि संसाधन को सिमित करना है, अब यहां पर, हमारे दूरा और बिटू जहासर के दूरा, जो बिहार S.I.E. का Question Bank लिखा गया है इस बुक को तयार करने में हमको दूबरस का समय लगा है दूबरस उसके बाद जा करके पबलिस हुआ है तो ये बुक अभी मार्केट में नहीं मिल रहा है नहीं मिल रहा है आउट आप मार्केट है बुक ये बुक बिहार S.I.E. के छेतर में लुसेंट का स्थान धारन कर लिया है आप पता कर लिजिएगा समझ गया है और इस बुक को अपडेट कर रहे हैं जो 64 पोस्ट वाला प्रिलिम्स का परिच्छा हो चुका मेंस का होना है वहां तक के Question को अपडेट करेंगे और ये बुक ए जब तो आउट आप ए स्टॉक है जो पुराना था सब खतम हो गया है तो अब नया प्रिंट इसलिए नहीं मार रहे हैं हम Publication वाले को इसलिए नहीं बोल नहें मारने के लिए क्योंकि कुछ अपडेट करना है चीजों को कुछ डाटा को skip करना है कुछ डाटा को हताना है कुछ नया डाटा जोरना है तो इस पे काम जारी है ये बुक होली के आसपास आ जाना चाहिए और यहां पर हम आपको बताते चले, prelims की तयारी करने वाले संस्थान के हर चात्र को या question bank का book, offline चात्रों को question bank book, only offline चात्रों को question bank का book, न्यू एडिशन संस्थान के तरफ से एबलेबल करवाया जाएगा उसके लिए आपको कोई पे करने की जौरत नहीं है आपका जो एडमिसन चार्ज है अरे ताली कहें बजा रहे हैं महाराज ऐसा थोड़े कि हम आपको फिडी में दे रहे हैं जो फी है फी में इंकुलूड है फी में इंकुलूड है ताली नहीं बजाना है समझे फी में इंकुलूड है और देखिए ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पिछली बार देखे कुछ बच्चा जो है पहले के एडिशन का बुक ले करके रखा है तो नया एडिशन वाला नहीं लिया नया एडिशन वाला तो उसमें बहुत सारा दाटा एड किये और इस बोक को ही प्रिलीम्स की तयारी का आधार बनाना है यही बूक बनाना है और यही बोक बेस है जैसे building खड़ा करना है तो सबसे पहले कुर्सी, pillar, pillar सब ढाला जाता है और जितना मजबूत pillar होगा, building उतना मजबूत होगा, उतना मंजिला आप ठोक सकते हैं और जितना कमजोर pillar होगा, उतना कम मंजिल ठोक सकते हैं आप समझ गए यह book बिहार SI की तयारी के लिए एक base है, एक आधार है, और 2025 इस भी तक जितना भी बिहार SI का परिच्छा होगा इस book से 50-60 question रहेगा ही रहेगा नहीं रहने का कोई सवाल नहीं है एक बात यह है, तो book में देखिए, एक book हम आपको अभी तक बताएं हैं तो book list में इसको बिहार SI कोश्चन बैंक, बैडोसन अन्यंदन बिट्टु जा इन दोनों के द्वारा जो लिखा गया है, उसी को करना है, दूसरा किसी को नहीं करना है क्योंकि हम काम किये हैं, हमको पता है, आप हमारे पास आए हैं, इसलिए हम बोलने हैं, यही book पढ़िए हमारे पास नहीं आते तो अपना जोमन होता था, आपना करते थे आप, समझ गया है तो यह चीज है, और इसको अपनी प्रेमिका से भी ज़्यादा मानना है, इस book को, समझ गया है अगर सफल होना है तो, नहीं होना है तो कोई बाते नहीं हैं, इसी के साथ सोना है, इसी के साथ उठना है, इसी के साथ खाना है, इसी के साथ पीना है सब काम इसी के साथ करना है और देखिए एक बात आप समझिए यहाँ पर जो हम सिमित संसाधन बोले थे देखिए अगर किसी के पास option बहुत ज्यादा होता है इसको चूज करे उसको चूज करे उसको चूज करे confused हो जाता है अगर option कम है तो चूज कर लेता है हाँ यह सिमित संसाधन होगा तो आप उस पर अच्छे से काम कीजिएगा तो एक book आपका यह हो गया यह आपका आधार book हो गया ठीक है पचास से साथ question हम आपको बोले आप हमसे नहीं पढ़िए इस book को पहला पेज से लेकर अंतिम पेज तक आप रट जाईए कैसी भी आप कर जाईए जो 2024 में वेकेंसी आनी है उस परिच्छा में आप बैठिएगा आप हमसे मत पढ़िए आप बैठिएगा पचास से साथ question आप हंडेड परसेंट बना करके आईएगा हम लिख लिजी आप ये बात ठीक है हंडेड परसेंट बना करके आईएगा आप पचास से साथ question समझ गए तो ये चीज है अब इसके बात इस book में एक नया इस session में हम जो है एक नया चीज करने जा रहे हैं हम ये सोच रहे हैं कि थोरा सा जितना मेहनत हम आपके साथ करेंगे करते हैं थोरा सा हम अपने मेहनत को और बढ़ाएं है क्या इस book का बहुत सारे YouTube channel पर वीडियो है अनेको YouTube channel पर वीडियो है कम सेकरो YouTube channel पर इस book का वीडियो है आप YouTube channel खोल करके देख लीजिएगा इससे आपको इस book के महत्यों का पता चल जाएगा अब एगो यूट्यूबर पागल हो सकता है दूगों हो सकता है सेकरों तो नहीं नहीं हो सकता है है की नहीं है तो हम ये सोचे हैं कि इस book को लेकर के हम वीडियो बनाएंगे और especially आप लोगों के लिए संस्थान के application पर वो वीडियो एबिलेबल करवाएंगे और आप लोग जो है अपने से अगर नहीं कर पाईएगा परियास तो किजिएगा अपने से करने का लेकिन अपने से अगर नहीं कर पाईएगा तो संस्थान के application पर इस book को लेकर जो हम वीडियो बना करके देंगे उस वीडियो को शूल लिजिएगा या audio format में देंगे या video format में देंगे लेकिन तरीका अलग होगा केमरा के सामने आ करके नहीं केमरा के सामने नहीं केमरा के पीछे केमरा के पीछे रह करके इस book को complete करवाने का हम स्वेंग करेंगे या फिर होगा तो केमरा के सामने ही आ करके कर दिंगे वो देख लिया जाएगा उस समय के अनुसार तो कुल मिला करके जब हम आपको इस book को आधार बन बन रहे हैं तो इस book को हम complete भी करवाएंगे चाहे जिस भी रूप में हो समझ गए दूसरा book संस्थान के द्वारा जो भी class note या pdf दिया जाएगा संस्थान के द्वारा जो भी class note या pdf दिया जाएगा तीसरा परिच्छा के एक माह पहले हमारे द्वारा current निकाला जाता ही इस बार भी निकाला गया था इस बार भी निकाला जाएगा current निकाला जाएगा उसको कर लेना है और exam से एक माह पहले या देर माह पहले practice state आएगा आप सिर्फ उसको कर लीजिएगा और सिर्फ अगर आप इतना भी करते हैं और हमको पूरे विस्वास है, कि अगर आप इतना करते हैं और अच्छे से चीजों को डाइजेस्ट कर जाते हैं, दुनिया का कोई ताकत आपके रिजल्ट को नहीं रोकेगा, तो बुक लिस्ट को ले करके ये बाते हुई, अब क्या क करना है और क्या नहीं करना है, क्या करना में है सुनिए, सबसे पहली बात, क्लास रेगुलर करना है, जो कि आप नहीं कीजिएगा, पहली बात, दूसरी बात, चीजों का जितना अधीक से अधीक बार हो सकते हैं, डीभीजन करें, डीभीजन जितना ज्यादा करेंगे, आप उतना परफेक्ट बनेंगे उतना बेटर बनेंगे यह बोलने हैं क्या करना है में क्या करना में है पहले क्लास रेगुलर करना है क्लास रेगुलर करना है दूसरी बात है डिभीजन जितना ज्यादा से ज्यादा करना है जितना ज्यादा से ज्यादा रिभिजन करना है तीसरी बात लक्ष असपस्ट होना चाहिए उसमें कोई भटकाओं नहीं होना चाहिए अब ये नहीं दरोगों बनना है टेक्निसियनों बनना है ड्राइबरों बनना है तो इसमें न दरोगा बन पाईएगा न टेक्निसियन न ड्राइबर कुछ नहीं बन पाईएगा तो अपना लक्ष एकदम असपष्ट कर लिजे और आप सभी लोग आए हैं आपका लक्ष असपष्ट है हम तो यह मान करके चल ले हैं आपका लक्ष है दरोगा बनना इसलिए आप आए हैं और अगर आपका लक्ष असपष्ट नहीं होता तो आप नहीं आते तो हम यह मान करके चल रहे हैं कि आपका लक्ष असपश्ट है अगली बात देखिए एक तो सबसे बड़ा चीज है महनत महनत करने के लिए तयार हो जाईए अपने आपको प्रिपेर्ड कीजिए कि हम महनत करेंगे हम महनत कर सकते है है तो महनत करने के लिए आप तयार हो यह और हम आपको बता दे हम होंवर्क भी देते होंवर्क स्रीज भी पत्ना के भीतर एजुकेशन फिल्ड में हमीं सुरू किया हैं बाद में सब सुरू किया हूँ अलग चीज है लेकिन होंवर्क स्रीज हमारा ही के हिसाब से और आपको कुछ नहीं करना है सब चीज सब दीन का हम डिसाइड कर देंगे फलना दीन परना है अग्ला दीन परना है अग्ला दीन परना है अग्ला दीन परना है सब दीन हम डिसाइड करके दे देंगे कि आपका यह हुंबर्क है आपको कुछ नहीं करना है सिर्फ जो हुंबर्क दिया जाएगा जो कहा जाएगा उसको करते जाएगा तो आप हुंबर्क तब कर पाईएगा जब आप मेहनती होईएगा तो आप मेहनत करने के लिए अपने आपको prepared कीजिए इसके बाद मेहनत से भी बड़ा चीज है एक और अपने उपर बिस्वास आपको अपने उपर बिस्वास करना होगा कि आप कर सकते हैं बहुत सारा विद्यार्थी तो यहाँ पर भीरे देख करके अकबका जाता है कि हमसे होगा कि ने होगा इतना भीर है, क्या होगा, क्या ने होगा इतना लोग तयारी कर रहा, 6 लाग फौर्म गिर गया, 8 लाग फौर्म गिर गया हमारा क्या होगा तो मेहनत से भी ज्यादा जरूरी है अपने उपर विश्वास जिसको कहते हैं आत्म विश्वास अंग्रेजी में self-confidence, बिना उसके आप कुछ नहीं कर सकते हैं, अगर आप में विश्वास है कि आप कर सकते हैं, तो आप निश्चित तोर पर कर सकते हैं, अगर आप में विश्वास है कि आप कामयाब हो सकते हैं, तो आप निश्चित तोर पर कामयाब हो सकते हैं, लेकिन आएगा कहां से विश्वास को नो मुसलब पुर हाथ में थोड़े मिलता है कि 10 रुपय जा करके खड़िद लेंगे नहीं तो बिस्वास आएगा कहां से पढ़ने से आएगा पढ़ने से पढ़ाई करने से बिस्वास आएगा अगर आप पढ़ाई किजिएगा ना रूटीन फॉलो होगा ना टेस्ट में टॉप किजिएगा ना तो अपने आप बिस्वास आजाएगा कि हम कर सकते हैं तो विसवास आएगा काम करने से परने से मेहनत करने से विसवास आएगा तो अपने आप में विसवास पैदा करने के लिए मेहनत करना सुरू कर जिजे पढ़िये इसके बाद हमेशा positive minded रहने का परियास कीजे result हुआ, ठीक है कुछ भी हुआ तब भी ठीक है हमेशा positive minded रहने का प्रियास कीजिए देखिए होता क्या है जानते हैं आप जैसा सोचते हैं आप वैसा बन जाते हैं अगर आप सकारात्मक सोचके होंगे सकारात्मक सोचेंगे आपके साथ भी सकारात्मक चीज ही होगा आपका result भी सकारात्मक होगा लेकिन मान लिया जाए कि आपका सोच ही negative है आपके जीवन में भी negative ही होगा और आपका result भी negative ही आएगा तो सकारात्मक सोच डबलब करना है अब सकारात्मक सोच कैसे आएगा सकरात्मक माहौल में रहिए सकरात्मक माहौल में रहिए सकरात्मक माहौल में रहने से सकरात्मक सोचाता है तो अपने आसपास के माहौल को पोजेटिव बनाईए जो भी निगेटिव लोग है जो भी आपको अपने जिवन में निगेटिव करता है कोई कहता है, तुमसे नहीं होगा, उसको अपने जीवन से दूर कीजिए, सकरात्मक लोगों के आसपास रहे और हमेशा यह परियास कीजिए, कि जो परने में आप से अच्छा है, उसको अपना पार्टनर बनाए, जो परने में आप से अच्छा है, उसको अपना पार्टनर ब लेगा दुग बाद सह लीजिये उसका अगर नौलेज लेना है तू तो अच्छे लोगों के संसर्ग में रहे और इसके बाद least line है अनुसासन, discipline अंग्रेजी में discipline का मतलब क्या है जानते हैं हम discipline का मतलब क्या समझाते हैं अगर हमारे दृष्टिकों से एक छात्र के लिए discipline की बात की जाए तो हमारे दृष्टिकों से एक छात्र के लिए discipline का मतलब होता है जिस उद्देश को प्राप्त करने के लिए सेक्रो किलोमीटर से चल कर आप पटना आए है अर्थात पढ़ने के लिए पटना आए है तो पढ़ने में कोई कमी नहीं होनी चाहिए चात्र के लिए discipline का मतलब ये होता है मतलब परहाई में कोई वहाँ पोह बाली बात नहीं होनी चाहिए परहाई करना ही करना है भले एक दिन नहीं अस्तनान किये भले एक दिन खाना नहीं मिला भले थोड़ा बहुत माथा दरद कर रहा है लेकिन फिर भी पढ़ाई को नहीं छोड़ना है एक छात्र के लिए अनुसासन का मतलब होता है डेली होंबर करना डेली क्लास करना टेस्ट हो टेस्ट देना और क्लासरूम में सिख्छक की बात को मनना एक स्टुडेंट के लिए हमारे नजर में डिसिप्रिन का मतलब यहीं होता है इसके बात यह तो क्या करना है और आगे बहुत कुछ बताएंगे समझ गया है यहाँ पर अब जानिए कि क्या नहीं करना है एक तो पहली बात श्टार्टिंग में ही आपके बेच में कह दे रहे है दो नौकी सबारी कभी नहीं करना है दो नौकी सबारी आपको कभी भी आपके मंजिल तक नहीं पहुचाएगा बलकि बीच में ही आपको डुबो देगा तो दो नौकी सबारी कभी नहीं करना है अगर आपको हमसे पढ़ना है तो आप सिर्फ हमसे पढ़िए अगर आपको किसी और से पढ़ना है तो आप सिर्फ किसी और से ही पढ़िए उसी से सिर्फ पढ़िए क्योंकि अगर आप दोनों की सबारी करेंगे हमसे भी पढ़ेंगे किसी और से भी पढ़ेंगे तो इसमें क्या होगा जानते हैं ना आप पूर्णता हमारी बातों को accept कर पाएंगे ना किसी और की बातों को accept कर पाएंगे इसमें फैनली घाटा होगा आपका आप दो से पढ़िएगा दोनों के पास पैसा दीजिएगा दोनों का तो मजे मजे है लेकिन फैनली घाटा किसका है आपका हम ये कभी नहीं कहते हैं कि आप हम ही से पढ़िए ना एकदम नहीं कभी न कहें हैं न कहेंगे जिस रोज ऐसा नोबत आ जाएगा उस रोज परहना छोड़ करके चल जाएंगे हिमाले तो हम आपको यहीं कहेंगे बादमा की आप समझ ही गए होंगे दो नौकी सबारी किसी भी सिच्वेशन में नहीं करना है अगर हमको फोलो करना है तो सिर्फ हम को किजिए किसी और को करना है तो कीजिए जिसको करना है आप उसको किजिए आप सोतंत्र हैं आप एक इस्वी सद फ्रापमग देशा है, समझ गए इसके बाद मोड से दूरी बनाईए दूसरी बाद मोड से दूरी बनाईए मोड से दूरी अब जो ओनलाइन कुलास करते हैं वो दूरी बना लिजिए Canada तो पढ़िएगा कई से तो अनलाइन क्लास करने वाले Consult मोयल के पास आईए और ओफलाइन करने वाले लोग मोयल से दूरी बनाईए ठीक है इसके बाद एक और बात कहना चाहेंगे जो लोग पटना में रह रहे हैं प्रियास कीजिए ओफलाइन क्लास करने का ओनलाइन क्लास में डिसिप्लिन नहीं बन पाता है क्लास करने क्या होता है क्लास चल रहा है फाउन आगया बतियाना सुरू क्लास गया बहाड में अपना क्लास को कुन देखता है फिर दूसरा बात क्या सोजता है बच्चा अप्लिकेशन पर यह है मोयल में तो यह कल पढ़ेंगे ना, फिर कल आएगा, परसु पढ़ेंगे ना, जीबन में कभी उने पढ़ पाता है, ओनलाइन में अनुसासन कभी नहीं बना रहा सकता है, तो इसलिए जो पटना में रहने वाले लोग हैं, जब पटना में वीरव करके आप मुवेले पर पर रहे हैं, तो ठी क्लास कीजिए, आकर के क्लास परने का, और एक चीज और है, जो बात हम आपको पहले भी बोल चुके हैं, अनेकों भूकों को अपना आधार नहीं बनाना है, भटकाव नहीं आना चाहिए, कि अब ये नहीं, कि मनलिया जे कि SI की भेकेंसी में छो मेना लेट हुआ, अपना ड विद्यार्थी में एक भटकाव क्या आता है, कि जैसे मनलिया जाए कि आप हमारे पास पर रहें, आपका कोई सिनियर, कोई दूसरा टीचर के पास पर रहा है, तो आप देखे हैं, हम उद्रे जाएंगे, समझ गाए, तो इस परकार का भटकाव नहीं आना चाहिए, फिर ए आएगा, निश्चीत तोर पर आएगा, नहीं आने का सवाले पैदा नहीं होता है, कि नहीं आई इस सब चीज, एकदम हंडेट परसेंट आएगा, तो इस सब चीज नहीं आना चाहिए, एक बाद decision ले लीजिए, उस पे काम कीजिए, शुरू से लेकर अंतिम तक सफल हो या आसफल, सफल होंगे तो बले बले, असफल होंगे तो यह परियास करेंगे कि असफल क्यों हुए, उस असफलता के कारण क्या है, उसको ढूर्णने का परियास करेंगे, फिर जो कमी नजर पर आएगा उस कमी पर काम करेंगे, सपल हो जाईएगा, यही है, यह जानकारिया हुई, इसके बाद आगे, बैच में तो हम आपको बता ही दिये हैं क्या-क्या देंगे, लेकिन उससे आगे सुनिए, अब, फाइनल बात करने जा रहे हैं हम आपके साथ, आप जिस बैच में इस बैच में आपको क्या-क्या मिलेगा, फी आप ओफिस में पता कर लिजिएगा, ऐसे ओफलाइन फी का जहां तक सवाल है, तो ओफलाइन फी जो है, अभी डिसाइड नहीं किये हैं, एक सबता डेमो है, डेमो कीजिए, डेमो करते-करते ओफलाइन फी डिसाइड हो जाए और online बाले जितने लोग हैं, उनको question bank का हम pdf available करबा देंगे, online बाले जितने लोग है question bank का new edition question bank का रहा है, उसका pdf available करबा देंगे, और online बाले चात्रों को हर subject का pdf available करबा देंगे, समझ गए? आप संस्थान से संबंधित कोई भी जानकारी चाहते हैं, तो आपको संस्थान का टेलिग्राम चेनल है, संस्थान का यूट्यूब चेनल है संस्थान का अप्लिकेशन है सब ज्यान बिंदू GS Academy पतना के नाम से है तो संस्थान के टेलिग्राम चेनल को जोइन कर लिजिए अप्लिकेशन डाउनलोड कर लिजिए और जो है देख लीजिए आप अपना जो भी है